गट इस्तापना कब है? कौन से समय गट इस्तापना करना चाहिए? इस तरीके की तमाम जानकारे इस वीडियो में मिलेगी और इसका समापन कब है? यानि कि नवरात्रे लाष्ट नवरात्रा कब है? तो इस वीडियो में पूरा आपको बताया जाएगा टाइम के साथ और डेट के साथ तो चलिए दूस्तों हम जानते हैं जो इस साल का नवरात्री शुरू हो रहे हैं उसके बारे में साल में चार नवरात्री होती है दो गुप्त नवरात्री और दो प्रद्यक्च हिंदु पंचा के अनुसार अस्विन मा के शुकलपक्स की परतिपदा तिती से सार्द्य नवरात्री अराम हो जाती है नो दिन तक चलने वाली सार्द्य नवरात्री में देवी दुरुगा के नो रूपों की पूजा की जाती है और दश्मी तिती के दिन तसेरा मनाया जाता है नवरात्री के पहले दिन सुब मूरत में घट इस्तापना का विधान है सुब मूरत में मा दुर्गा की पूजा अर्चना से विशेश फ़ल प्राप्त होते हैं आईए जानते हैं घट इस्तापना मूरत और विधी तो इसके बारे में आपको पूरे वीडियोस में बताए जाएगा तो सार्दिय नवरातरी 26 सितंबर से शुरू हो रहे हैं पांच अक्टूबर तर अस्विन शुकल पक्षपरती परदा प्राम 26 सितंबर को शुरू हो गए दो हजार बाइस तीन बज़कर चोविस मेंट पर सुबह और अस्विन शुकल पक्षपरती पर समापन का जो लाश्ट नवरातरा 23 सितंबर दो हजार बाइस तीन बज़कर आठ एमल यानि के सुबह अभी जीद मूरत रहने वाला है 26 सितंबर को सुबह ग्यारा चोवन से दोपेर बारा ब्यालिश मेंट तक घट इस्ताब नगमूरत 26 सितंबर दो हजार बाइस छें बज़े सुबह 26 बज़ के 20 मेंट से 10 बज़ के 19 मेंट तक तो यहां पर आपको बताया है हमने सारा डिटेल